Hello friends, this is Dr.K.S.Chougule and in today's video we are going to discuss about the Fournier's gangrene. अब तक हमने ड्राई gangrene, वेट gangrene और गैस gangrene के बारे में बात की है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Fournier's Gangrene के बारे में। तो सबसे पहली बात कि Fournier's Gangrene होता क्या है। तो देखिए, फोरनीअर गँगरीन और बाकी गैंग्रीन्स के बीच में एक बहुत ही ईजी और इजी टू अंडरस्टैंड फ़र्क होता है। Fournier Gangrene जो होता है वो पर्टिकुलर हमारे बॉडी पार्ट के जो जेनिटल्स और जेनिटल एरिया का जो सराउंडिंग एरिया होता है उस एरिया में ही Fournier's Gangrene देखा जाता है। जैसे कि आप जानते हो बाकी के जो गैंग्रीन्स है वो आपके लिम्स के ऊपर मतलब हाथ में या फिर पैर में हो सकते हैं, उनके फिंगर नेल्स पे, फिंगर टोज़ में हो सकते हैं। लेकिन जो Fournier's Gangrene होता है वो जेनिटल ऑर्गन्स और जेनिटल ऑर्गन्स का जो सराउंडिंग एरिया होता है वहाँ पर Fournier's Gangrene हो सकता है। दूसरी बात, Fournier Gangrene most likely men's में होता है, पुरुषों में ज़्यादातर होता है। फीमेल्स में भी Fournier Gangrene हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर समय देखा जाता है कि मेल्स पेशेंट के अंदर Fournier Gangrene ज़्यादा समय देखा जाता है। तो सबसे पहली बात कि Fournier's Gangrene मेंस में ज़्यादा होता है। दूसरी बात, ये जेनिटल्स और उसके सराउंडिंग एरियाज़ को अफेक्ट करता है। तीसरी महत्वपूर्ण बात कि Fournier's Gangrene बहुत तेज़ी के साथ फैलता है और वहाँ पर जो लोकली टिश्यूज़ होते हैं उनको डिस्ट्रॉय करने वाला एक तरह का इन्फेक्शन होता है। और अगर शुरुआत के स्टेज में या फिर इनिशियल, इनिशियल स्टेज में अगर Fournier Gangrene को ठीक से ट्रीट ना किया जाए, ठीक से डायग्नोस करके ट्रीट ना किया जाए, तो आगे जा कर के Fournier's Gangrene उस पेशेंट के लिए जानलेवा भी साबित हो सकता है। अगर इसके कॉजेज़ की बात करें तो बेसिक रीज़न वही होता है कि लैक ऑफ ब्लड सप्लाई और उसकी वजह से लैक ऑफ ऑक्सीजन सप्लाई। इसी के साथ साथ वहाँ पर लोकली इन्फेक्शन होना और उस इन्फेक्शन का स्प्रेड होना, तो ये इन्फेक्शन होना भी इसके अंदर एक महत्वपूर्ण रीज़न होता है जिसकी वजह से कि उस पेशेंट में Fournier's Gangrene होता है। अगर हम Fournier's Gangrene के लक्षणों के बारे में बात करें तो सबसे पहली बात तो जहाँ पर उस पेशेंट को Fournier's Gangrene हुआ है वहाँ पर उस पेशेंट को बहुत ज़्यादा दर्द होना, वहाँ पर सूजन आना, उस पेशेंट को बहुत तेज़ बुखार आना, उस पेशेंट के दिल की धड़कन बढ़ जाना, आ, या फिर थोड़ी बहुत, थोड़ी बहुत मात्रा में उस पेशेंट को वहाँ पर जलन होना या फिर इचिंग सेंसेशन होना, ये कुछ कॉमन साइंस और सिम्टम्स है जो कि Fournier's Gangrene के पेशेंट में देखे जाते हैं। अगर इसको जो डायग्नोस करने के लिए जो टेस्ट होते हैं उन, उन टेस्ट की अगर हम बात करें तो बेसिकली वही टेस्ट होते हैं। ब्लड टेस्ट करना, इसके अंदर उस पेशेंट का सीबीसी, यूरिया क्रिएट लेवल, इसी के साथ साथ उस पेशेंट का liver function test, kidney function test और कोलेस्ट्रॉल लेवल, डायबिटीज़ का डायबिटीज़ चेक करना, डी डायमर लेवल चेक करना, ये कुछ टेस्ट होते हैं जो कि इस पेशेंट में किए जा सकते हैं। इसी के साथ साथ डायग्नोसिस को कंफर्म कराने के लिए हम उस पेशेंट में सीटी स्कैन या फिर एमआरआई स्कैन जैसी एडवांस टेक्निक्स को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। किसी किसी पेशेंट में अगर ज़रूरत पड़े तो फिर उस पेशेंट में अल्ट्रासोनोग्राफी की हेल्प भी ली जा सकती है। और अगर हम लाइन ऑफ ट्रीटमेंट की बात करें तो Fournier's Gangrene के लिए बेसिक लाइन ऑफ ट्रीटमेंट वही होती है। सबसे पहली बात तो उस पेशेंट को आईवी एंटीबायोटिक्स देना, इसी के साथ साथ लोकल इन्फेक्शन है तो उस वहाँ उस केस में उस पेशेंट को हम लोकली डिब्राइडमेंट कर सकते हैं, डेली ड्रेसिंग कर सकते हैं। उसके बाद उस पेशेंट को आईपीडी करके लगातार पाँच दिन से लेकर दस दिन तक आईवी एंटीबायोटिक्स दे सकते हैं। उस पेशेंट को सपोर्टिव थेरेपी या फिर सिम्टोमेटिक थेरेपी भी दे सकते हैं। अगर उस पेशेंट में सिर्फ डिब्राइडमेंट से आराम नहीं मिल रहा है तो फिर उस पेशेंट में हम रिकंस्ट्रक्टिव प्लास्टिक सर्जरी भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ स्किन ग्राफ्ट्स को भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये कुछ पर्टिकुलर लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है जो कि Fournier's Gangrene के पेशेंट में इस्तेमाल की जाती है। इसी के साथ साथ अगर किसी पेशेंट को सर्जरी नहीं करवानी है तो उनके लिए कुछ बाकी ऑप्शंस भी है जिसके बारे में हमने पिछले कुछ वीडियोस में बात की हुई है, तो आप वो वीडियोस भी देख सकते हो। And this was in short about the Fournier's gangrene. Thanks for watching this video till the end. Thank you very much.